परिवर्तन ही संसार का नियम है तो क्यों न कुछ परिवर्तन किया जाए और इस नियम को पालन करते हुए इस होली कुछ नया टीस टीशा बनाया जाए बिल्कुल डिफ्रेंट यूनीक इस माल पुए गुजिया और सकरपारे की रेसिपी से बिल्कुल अलग तो वेलकम बैक अपने महमान के लिए अपने घर वालों के लिए बना पाएंगे और यहां पर सबसे पहले मैं माफी चाहूंगी दो चीजों के लिए मेरी वोइस के लिए जो कि साथ थोड़ी सी क्लियर नहीं होगी बट मैं पूरी कोशिश करूंगी कि आपको समझा पाऊं और दूसरी ला और इसके करीब लाइट कट रही है हमारे नचपीसी में कंटिन्यू बारिस हो रही है इसके चलते तो थोड़ी सी न मैं यहां फ्लेश लाइट का यूज करके ही वीडियो बनाई हूं तो अचलिए वीडियो शुरू करते हैं तो नॉर्मल एक मैं कटोरी ली हूं उसमें मैं थोड़ा सा मिल्क ले ली थी विनेगर डालके उसे थोड़ा साइट कर दी और बटर मिल्क बनाकर कर रख ली फिर एक बाउल ली हूं जिसमें मैं वो बटर मिल्क ली यहां पर वॉयल ली हूं तीन चमच कॉंटिटी आप एक दो चमच घटाए बढ़ा भी सकते हैं पीसी हो कर्यंवार्मिंट ले सकते हैं तो इसमें मैं देखेंडस के सब्सक्र करीब मैदा और विव क्रीमी आप जहांता है तो जानले भुटसे मैं उसभी तरहें टक्रीक्षे कर दुटस तरह प्ल Sherman उप्लडवे क्राइखेंस टो टव्टस आप यह उड हमस्ट सो वर्री आप के बैटर में वो नहीं बनेगा और हाँ ये मत सोचिएगा कि मैं केक बना रही हूँ केक वाली रेसिपी तो लग रही है पर ये बहुत है डिलीशियस है और इसका आप क्या नाम देना चाहिएगा वो आपको मुझे कॉमेंट करके बताएगा आपको अच्छी लगेगी तो प्लीज अपने फ्रेंट्स और फैमिली के साथ इसे शेयर भी कीजिएगा जिस से आप या आपके फैमिली मिंबर्स कुछ न्यू बना पाएं होली पे कुछ डिफरेंट अपने महमानों को खेला पाएं तो जैसा कि मैंने आपको मिजरमेंट बता दिया है कि पांच सबस्की सिरकों सबस्की पंजएगा बहुत ही थोड़ा सा फिंच से देखे तो चार पिंच मैंने बेकिंग से एक बिचिंग सिरकार को मैं इसमें तो एमलशन भी आईड कर सकते इससे प्यारा सा पनद सा चींओ लेंगा मैं यह एबस्कौच के प्यारा सच का बेकिंग सोर जरूर देखिएगा आपके लिए बहुत ही यूसफुल वीडियो यह होगा आप चाहें तो इसी क्वांटिटी को बढ़ा करके आप केक भी बना सकते हैं उसके बाद दूद के हिल्प से और हाँ फ्रेंड्स एक बात को और ध्यान रखे कि सारा कुछ आपको रूम मेरा यह बैटर रेडी हो गया तो फिर में यहां पर दो ड्रॉप के करीब लिक्विड फूड कलर अड़ कर रही हूं यलो वाला जिससे ना की ब्यूटिफुल सा कलर आ जाएगा और काफी अच्छा लगेगा देखने में कलर आप नहीं करना चाहते तो एक पिंच हल्दी भ कर सकते हैं इससे आपके टेस्ट में कोई फर्ट नहीं पड़ेगा पस देखने में थोड़ी से ना जादा सुंदर लगेगी फिर मैं एक पैन ली हूं जिसे मैं अच्छे से गरम कर लिया एक मिनिट के करीब गैस पे चड़ा के मैं गरम की उसमें थोड़ा सा बटर ली को कहना हो कहिए यह रेडी हो गया यह देखिए तूटपिक बिल्कुल क्लीन है काफी जादा शाइनी ग्लिटरी यह केक वला लुक जो है इसमें आया था और बहुत सॉफ्ट और मॉइस्ट बना था और टेस्ट का तो क्या ही कहने तो चलिए इसके लिए क्रशी बनाते हैं जो कि आप केक्स में भी यूज कर सकते हैं लेकिन हम इसमें भी यूज करेंगे तो यहाँ पे मैं नॉर्मल पैनली हूँ उसमें चीनी डाल दी जितना भी आपको बनाना हो करना हो उतना आप करे उसकी बाद चीनी को थोड़ा सा मैं अच्छे से स्प्रेड करने के बाद यह तो का यह जो केरमल है, वह बिल्कुल कड़वा हो जाएगा, especially इस process में, caramelization में इस बात का specially दियान रखा जाता है कि यह जो हमारी चीनी है, वह कहीं से जले नहीं, और proper way में melt हो, proper way में melt होगी तभी इसका टेष्ट जो है वह perfect आएगा, जैसे की बिल्कुल उसी तरीके से गोड वाली बनाते हैं ये चीनी वाली तो ये जो मेल्टिंग प्रोसेस है प्रॉपर होनी चाहिए और स्टार्टिंग में आप स्पून ना लगाएं जब मेल्ट होने लगे चीनी तब ही आप स्पून से चलाएं बहुत जादा नहीं बस अतना ये जन लोगों को भी केक सिखा थी वो लोग भी अवेलेबल थे क्योंकि ये प्रलाइन की रेसिपी जो क्रॉंची रोटी उसकी रेसिपी मुझे उने सिखानी थी इस वज़े से वो लोग मेरे साथी थी तो इसले आपको बार बार डिफरेंट हैं उसके बाद जब इच्छ का यूज की हूँ और अगर आप चाहे तो वालनट का भी क्रॉंची बना सकते हैं पीनिट का भी बना सकते हैं बड सबसे अच्छा टेस्ट है वो आलमंट से आता है पर मेरे पास अवेलेबल नहीं था इस वज़े से मेहां पे काजू का यूज कर रही थी क्योंकि वालनट और आलमंट जो होते हैं जादा दिन रखने से वो कीड़ा लग जाता है इसलिए उसे जितना जल्दी अप यूज कर ले उसका टेस्ट और फ्रेशनेस उतना ही जल्दी बरकरार रहेगा और उतना ही अच्छा लगेगा जादा दिन होने पर टेस्ट कराब हो जाता है उसकी मैं यहाँ बटर पेपर ली हूँ उसके उपर इसे स्प्रेड कर ली फिर फ्रेजर में एक मिनिट के करीब मैं रख दी क्योंकि मैं उझे हट बड़ी थी आप चाहे तो और आम से पांस-दस मिनिट रख सकते हैं मैं एक मिनिट में यह कच्छे से सेट हो गया उसके बाद जो कलर भी कितना प्यार आया है एकदम क्रीम कलर का और देखें नीचे से यह जला हुगा नहीं है इसे ने क्रिस्पिनस आई है और जो टेस्ट है वह सोंधा सोंधा बहुत अच्छा लगता है छेना पोड़ा खाए होंगे अगर आप लोग अरिश्या का तो वह भी नीचे से ब काफे जादा गैपिंग हो जाएगी इसलिए फोर्क का यूज करना जादा अच्छा है और यहां पे दूध आप चाहे तो गरम यह ठंडा कुछ भी ले सकते है क्योंकि हमें इस दूध को गरम करना है और काम को आसान करने के लिए मैं यहां पे मिल्कमेड अगर आपके पास नहीं है तो नॉर्मल जो मिल्क पॉडर होता है उसे ले ले गरम पानी में हलका घोल ले थोड़ा सा यलो फूड कलर अगर वह भी नहीं है तो कस्टड पॉडर भी आप ले सकते हैं आधा चोटा चमस बहुत ही कम कॉंटिटी में आपको कस्टड पॉडर लेना है और इलाइ क्योंकि बहुत जादा ना फ्लेवर एसेंस या इमल्शन एड करने से थोड़ा सा टेस्ट है ना वह केमिकल टाइप का फीर होने लगे का जैसे आपने कोई केमिकल एड कर दिया है तो इसलिए मैं बहुत कम ही उस करती हूं और यह मैं पॉर कर दी इस केक पे यह जो भी कह है उसके उपर फिर मैं यहां पर क्या क्यों कि क्रीम जो नॉर्मल विपिंग क्रीम होता है आप चाहे तो यह पर चीज क्रीम का भी उसकर सकते उससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आएगा पर मेरे पास थोड़ी से विपिंग क्रीम बची होई थी केक्स के वाज़ा के बाद त और यह देखिए जो लोग सीख रहते है उनका गलती से हाथ लग गया था ट्राइपोड पर जिसके पुरा आगे हो गया खेर कोई नहीं पर यहां पर लाइट की कमी के चलते है पाइपिंग बैक कौन चेंज करने जाता तो मैंने नॉर्मली जो बॉटल होता है हर्षी का सिर इतनी महनत में बचा रही हो कि पाइपिंग बैंग में फिल करोंगी और उससे थोड़ा फाइन बनाऊंगी तो मैंने सोच चलो लोग घर के लिए है आप लोग को बता रही हो आप लोग समझ जाओगे आप लोग ऐसा ही क्रियेटिव हो अपने से थोड़ा दिमाग लगा ल फिल आएगी और उसके बाद लिए लिए और वार जब यप यवली डिजग बनाएं तोट पी को क्लीन करें जिससे आपका क्लियर यह डिजाइन बन के आएगा अगर तोट पी क्लीड नहीं करेंग तो यह तो पैटर्ण बन रही है यह बिलकुल समय्टरी नहीं आएगी इस और उसे इस तरही के से डिजाइन दे और फिर नाइफ से मैं हापे कट लगा दूगी अभी तो ताजा ही है इसे सेट कर दे फ्रिज में ठंडा कर के रग दे और जब भी आपके महमाना आए बस निकाल कर दे दे ठंडा ठंडा बहुत ही मज़ाएगा रसमलाई से भी जादा स् माल पुए से का महनत लगता है गुजिया वाली जामेला ही खत्म हो जाएगा और बहुत ही नियू यूनीक और यह रसपी आपके महमान खाएगे न तो जरूर पूछेंगे कि कैसे बनाया उसके बाद इसे कट कर दी जो क्रण शीज बनाई थी उसे लास्ट में से टाइम पहीं डाले और यहां पर मैं थोड़ा सा रोस्पेटल्स को अच्छे से लगा दी हूँ और इसे गार्णिश कर दी और हमारा यह जो डिफरेंट यूनीक और बहुत ही डिलिशिस तो एक बार इसे जरूर ट्रॉई कीजेगा और मुझे पूरी उमीद है कि आपके घर वालों में उतना ही स्वादिस्ट पसंद आई हो वीडियो यह रसेपी तो लाइक जरूर कर दीजिएगा चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर जाएगा डिली न्यों केक डिजाइन देखने के लिए फैमिली व्लॉक्स देखने के लिए साथ ही इंट्रेस्टिंग सी इजी गॉ चैट